शिमारू कॉमेडी से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें आरे उधे दाके देखो देखो लड़के वाले किसी वक्त भी यह आ जाएंगे सारी तयारिया हो गई ना सब तयारे पोई गण सब्सक्राइब कर दो ना सेटी है अंगार जाए वह लोगागे हैं को थे आइसते चलाने को क्या थे तरह को तो तो छोगे है यह लड़का वह वापस ले जा हार दिखता ने अन्दा है क्या हराम कों पर शुक्री सब्सक्राइब जल अंदर एक काम करो तुम लोग सामान उतरो और अंतर लेकिया हो ए तु गाड़ी लगे जाए भाड़े का पाइसा बाद में ले लगा चल बाद में जूगा चल आज घर में मूह दुखाई की रसम होने वाली है लरत तुमारा ये पेंट पॉलिश ट्रम इस सभाल के मारना कि दुर दुर गिरना नहीं सी बिल्कुल नहीं करें और इस काम को पूरा होने में कितना ताइम लगे गा कम से कम पांच दिन लग जाएंगे पांच दिन तु काम कर चल चल देखो बाई जी से घर मेरे पास दुनिया भर के सबसे बहतरीन मज़ूर है वो हमेशे संबाल के का करते हैं कि सब्सक्राइब नरे का फिरी धन्राव करें तेरी पाड़िया दुकादर से भीख मामां यह ने तीन बोतर ली ती बोतर लीटी पालिश की हम क्या करेंगे अब कून आगे लड़के वाले आगे हरे जल्दी कर, साफ कर, पांच दिन पांच दिन का कर निग देग कि निकलेगा दो दिन के अंदर काम ख़तम हो जाना चीज़ समझे नमस्ते बेंजी नमस्ते ये मेरे पूजने पिता जी की तस्वीर है मेरी हर सुबा रोज इनको परणाम करने से शुरू होती है ये तस्वीर बंगाल के मचुहूर सुदीव जर्ने बनाई थी उस समाने में एक लाख रुपे रियादा इस तस्वीर काम ले आज तो इसकी क्या वैल्यू है ये अब कैसे चुटा ये नीचे की रखे वो तो महर को भी मालूम है ये दिवा मैं क्या करूं तुम लोगों का तोड़ दी मेरी घड़ी तोड़ दी तुमको मालूम है कितनी मेंगी है अरे चिंतन आ रहाँ उसे अरे इधर आ देख ये क्या किया मेरी घड़ी तोड़ दी इसारा पैसा इस्से बसूर कर रहा होगा से घड़ी कितने में पड़ेगी अरे मेरे दादा जी के जमाने के थी आ भाव बच गया मेंगी नहीं पुरा तेरी तोन में चेंट कर तूंगा साले मयने किरा इस इस तारा इसक्ताइब आ या किया तुनने में किया आपने किया घड़ी से साफकर म यह और देखता हूं जलflows ज़ड़ी कर तीक करता उ आँ तो नहींता ओसार सन सब्सक्तिरां तरहल सेल मुए थि thirty mad ए reasonable जलदी करिचे जलदी कर जलदी कर erro जलदी कर जलदी कर आपयängt Referlkू जलदी कर आप़े जलदी कर जलदी कर कोई को जा है जलदी कर 500 हुआ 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 इसने रंग फेक कर सारी मिठाइया खराब कर दी और ये देखो मेरा हाल लोगों ने रखी है कि मेरी बेटी की चाहदी तुडवा के रहो गए इसके बती गुल हुए तो जमाना हो गया तेरे को अभी पता चला अरे अरे इस लफंगे को आश्बताल में जाकर फेक करा आओ यहां पड़े पड़े इसकी जान निकल गई तो मेरे सिर्पे जिम्मेदार मेरे ले तो यही अच्छा मर जाए साला यही रसम शुरू होने में सिर्फ दो मिनिट बाकी है मुहरत निकला जा रहा है क्या मुशीबत है मिठाईयां गई भाड में अरे तो मेरी बेटी को त्यार कर आव रसम के लिए चले गए उल्लू पाई सचाहिए किसलिए अभी उसक आस्पदाल में ठूसना पड़ेंगा ना ती चार करोड़े जेब में दू तेरे को दू अंदर से निकालके साले उसको उठाके बाहर फुटबाद पर फैंक दिये संजय मुश्बाड़ी गाड़ी उठाके ले जाएगी ने तो उसका अंतिम संस्यार का खर्चा भी मेरे को तू क्यों रो रहा है तेरी मा मर गई है पेपर में शिल्पा शेटिका लेकर हो गया भाव तो हम लोग क्यों रोए वो उसकी तकदीर है तू काम कर जाके चल शिल्पा शेटिका भी आओ गया है कैसा चल रहा सब कुछ दाल चावल तो है भाव पर पकाने की जगा का है वो भी मैं डूंडू दल्लाओं गाओं का अरे उस घर में जगे है पकाने के लिए लेकिन उधर की इडिंबा मना कर रही है the quicker उमाथ करो अरे वो नहीं पटेगी । दिखाओ नमस्थे 50 आपके नमजी देखानी होगे लेकिन आपने सउना होगा मेरा नाम सच स्च न के बारे में साच न तेंदूलकरetin नहीं तिछिट कोली कंपणों रैक वह मुंसमिल्टी racism प्रश्ट आप जो है 30 लाग का मेरी कंपनी निबला है सट्यम हाउशिंग कॉलनी 100 करोड की वो भी मेरी कंपनी निबला है तीछ कुले कंपनी वर्ल फेमस है कि थेकेदार हाहा फटी मैं सही बोलते यह लेकिन हमें यह कुչ नहीं बनवाना नहीं जी मैं काम मांगंने नहीं मिल प्रण ओर क्यों यह क्यों करने के लिए मेरे पास मज़ूर कंपरें तो मैं तुमें क्या मजदूर दिखती हूं? नहीं नहीं दिदी, क्या है, मैं अपने मजदूरों का भौत ध्यान रखता हूं मेरे मजदूर मेरे बगवान जासे, सारा दिन महनत करते रहते हैं अगर सही वकपा उनको खाना नहीं मिले तो बिचारे ठकार के तूट जाएंगे डाल चावल बिलकुल तयार है, बस दिदी इत्ती सी जगा चीए आपके घर पकाने के लिए, बस इत्ती सी जगा पर मेरे मैनेजर ने बताया, आपने उनको मना कर दिया मुझे मेरे पती से पुछना होगा दीदी, आप मुझे अपना देवर संजीए खाली एक दो दिन की बात है, मजदूरों का भला हो जाएगा, आपको दुआय देंगे, प्लीज दीदी दीदी, आपको मेरी कसम है ठीक है, ठीक है लेकिन यकाम फटाफटो जाना चाहिए अरे डाल खिचिडी बनाने में कितना वक्स लगता है दीदी फटाफटो जाएगा, कोई परिशानी निया, आई श्यपत अच्छा बस आपका बहुत बहुत दन्यवाद आपकी बस देया चाहिए अच्छा मैंने तो उसी वक्त बोला था वो ही डिंबा नहीं पटने वाली सब चाता लेके दिखाता हूँ अभी दिखाता हूँ अभी क्या हूँगा वो लोग मान गया है तो फिर ऐसे कीचड में बैठे सुवर की तरह सुस्त क्यूं लग रहे हो भाव मेरे सर में दर्द है मैं कल आता हूँ, मैं घर जा रहा हूँ रंगी ले, तुने नमक नहीं खरी था? भूल गया, भूल गया अभी खाना कैसे पकाएंगे? सब लोग खाव भी बिना नमक के मेरे को क्या करने का है? ए ले रहे ए खाली नमक चाहिए ना? अभी लाके देखाँ जल्दी लाके देखाँ जल्दी लाके दे बेंजी बेंजी थोड़ा सन्नमक, वो लाना भूल गया सब्सक्राइब भी लाके राँ तू चीज बड़ी है, मस्त, मस्त, तू चीज बड़ी है, मस्त, मस्त, अरे ऐसी मस्त चीज खड़ी है रे किचन में काम कर, काम कर, पानी उबाल, पंदर क्या जाने आता है, तू साच, ये लो, कचरा कितना है, पंदर किका । शेए, minim, तू सक्या, एक 20, सच, पिल, शेक, कर, एक पिल, और अ, आए, अ погMoreल, पिल, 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 महलु कर, उपना है, र attent,unted, कि तूस्तव आज अजी रही ने अप法 ही नहीं, किर जरेदे, मादि- माँ बेने नाती है, वहाँ जहातने की तरी हिम्मद कैसे हुई, मैं तो प्याज लेने आया था, प्याज, बात्रूम में, साले, इसको घर में किस ने गुष्णे दिया, अब मैं उसको पकाता हूँ, साले, कुत्ते, रामजादे, रामजादा, साला, आज तेरे अपरे चुप तेरे इता है, प्याज, बात्री हिगाया। puppy, घराता, साले, दूषरी बार हिए तो तेरी ढांक तोड़ूँगा। साले? के रोग, रोग, क्या हुआ, गुरा दिन खाना नहीं खाया सब्स्तुप्रिय। क्यों वो हिडिंबा के पती ने मार मार के सब को बाहर फेक दिया और खाने के अंदर घासलेट का पूरा डबा भी उलट दिया भाव। समझ गया कौन है इसके पीछे तूने कुछ किया नहीं मैं जाता तो मुझे भी दो-चार पर जाती भाव। लेकिन मैं नहीं छोड़ने वाला है अब दिखाता हूं साली को कि मैं कौन हूं साली ने मारा इसको सब जानता हूं और तेर को बिना वजे पीटा उसने कोई बज़े नहीं थी भाव। उसने तो आपके माबाबुजी को भी चार-पांच गालिया दी और मुझे भी चार-पांच ठोक दी। उल्टा लगा के देता उन लोगों को अरे उसी वक्त आपका ख्याल आ गया इसलिए हाथ रुक गया। कौन है बुलाओ इस मोटे को भार मेरे मजदूरों को पीटने वाले उस राक्षश को भार बुलाओ इस टिचकुले के लिए उसके मजदूरी सब कुछ है याद रखना मजदूरों की आखों में आसू का एक बून भी देखता हूँ ना तो ये चुवा शेर बन जाता है ए मिस्टर ए खबरदर जो मूग खोला तो अपना चुप करके बैठी रहे उसको बाहर निकल अपने भाई को नहीं तो लात मार के दरवाजा तोड़ दूँगा बाहर निकल यहांसे यहांसे जाने के लिए नहीं आए हूँ तेरे पती ने मेरे मजदूरों को गाली दिये उससे मैं बतला रेक ही लूगा उस भिकारी को मुझे घर में गुस्ने भी देना चाहिएता ये सलिया घुषर दूँगा तेरे अंदर एक तो मज़ूरों को मारती है उपर से बखवास करती है ए मिस्टर जो वाया थरकत उसने किया उसके लिए तो इतनी मार भी कम है तेरे आखों में डाल दूँगा ये चाता जा बुला अपने भाई को उससे ही बात करूँगा मैं मैं वैसे भी और तो से बात नहीं करता मर्दी बात करेंगे आपस में तो ताब आना जब वो घर पे होंगे वो कूत्रा घर पे नहीं है बोल देना उसको कि कॉंट्राक्टर टिचकुले उसकी हटी पसली निकाल के डांडिया खेलने वाला है और साथ में उसको जला के उसकी रा चलो उठो भाईया उठो भाईया उठो क्या हुआ देखो बाहर कौन आया है बाहर पुलिस आई है पुलिस वो जबरदस्ती मेरे घर में घुसाया और तों को दबोचा और गाली गलोच की उसने आपके साथ कुछ नहीं किया अरे मैं घर पर होता तो उसकी घरदन मरोड दे आपने और बावुजी ने मुझे तो अच्छा है बच्चों का खेल है यह केज बहुत पेचीदा होने वाला है बहुत सारी धारा है कलमे लगने वाली है इस पे घर में घुस पैट बलातकार करने की कोशिश देखना बहुत लंबे समय तक जाने वाला है अंदर हां यह सब क करूंगा तेरे चम्चे इतने नीच और हलकट है घर में जब औरतें ना रही थी तो गुसके जाक रहे था अब ऐसी हरामी गिरी होगी तो आप क्या करेंगे पकड़े के चुम्मा चाटी करेंगे मेरे मरने के बाद यह सब नहीं कर सकता था तू बाबुजी मैं जी चलो मैं देखना चाहता हूं इस देश में सच्चाई की कीमत है कि नहीं और मैं जाता हूं यह कांट के बीचे कौन है वो ही यह पहली बार पहली बार इस घर में पुलीश आईये वह पहले भी आ सकते थे लेकिन आप लोग गूस देके निकल जाते हो मेरे पास पैसे नह पीछे पीछे चल अंदर चल वो सब बोलने के लिए है तुम पीछे जाओ ड्राइवर बैठा हुआ आप आए भाई सब आए चोरी पर सीना जोड़ी सुख देखना भाग नहीं जाए यह मां तु मेरी फिकर मत कर अंडे उबाल के रख में अभी आया चलिए भाई सब अ कि आए कि बाबुजी साल योई क्या तुमने एसा क्यों किया भाया निनिक्या कुछ किया ने कोई किस्मूंसे जाओंगी तरह गोड़ी बात सुन गुरिया कुछ नहीं है वालातकरी आया वालात माा मैं तुमको संजाता हूं कसम खाता हूं मैंने ऐसा कुछ नहीं किया आपकी खाल मैंने ऐसा कुछ नहीं किहां तो मामेरी बात तो मैंने अग्छ depends मेंक diligentlyょ किस पीञिया औरतों ब्लों राक दर्वाजों बैड़न पर कडी मार के शुटा सांट घुमरा बम रहे reject बाबुजी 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 माना मेरे पस पैसे नहीं है लेकिन मैं इतनी घिनोनी हरकत कभी नहीं करूंगा मैं सची कह रहा हूं बाबुजी मेरी अरे नलायक तू तो इससे भी घिनोनी हरकत कर सकता है क्योंकि तू पैदा हुआ है ग्रहन के दिन मनोस कहीं का करोड का इसको पाने के लिए हमने मिनिस्टर को 500 करोड दिया है 200 करोड कुछ पाल्टी फंड में गया होगा सब कुछ नेता लोगों को खिला दोगे तो हमारे हाथ में क्या आएगा तंबोरा देखो सिना सब कागजों में यह सड़क सीधी जा रही है अगर हमारा कुछ फाइदा होगा तो यह सड़क हम जिल की तरफ से मोट देंगे जहां आप लोगों की जमीन आप सोच रहें उतना हम नहीं बना रहें हमें सब पता है कि आप कितना बनाते हैं और कैसे बनाते हैं है खैर चोड़ी जब हम इस अड़क आपके एरिया के पास से लेकर जाएंगे तो जो खिसानों को आप में बेवकूब बना के जमीन खरी दिये एक हजार रुपए एकड के हिसाब से उसका तो द ये संजे राना की वज़े से कर रहे है, समझे? अब देखो ये सड़क, ये हाईवे, ये सरकार किस लिए बनाती है, ताकि लोगों का और मालवातुक का आवगमन थेजी से हो, देश का विकास थेजी से हो, अब देखो ये सड़क, आपकी जमिन जाहा है, वाँसे मोडेंगे, तो आप लोगों का ही विकास होगा ना, अब आपका विकास हो रहा है, तो हमारा विकास करो ना, हमारा विकास ये देश का विकास, अब देश के विकास की किसको पड़ी है, हम यहाने देश, क्या? रोग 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 पिछेले बास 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 को मैं उसी दरफ जारा हूं कर दो चोड़ देता हूं नहीं मैं बस चरी जाओ आरे चलिया ना नहीं सोटे कम और चलिया यह छोड़ दे acre इलो है और अब यह यह के लौई इए अशिवारे का जाज भाग इंग। है जाज बहे तु घला बहे है नियुच्ट पर सूहे भी इयुक्त अब अब परोसे बहे है दो अपने करें दैंड में तूह सुरह किस्ट नहीं अब अब कि वह सब ठीक है मेरी मंत्री जी से सारी बातें हो चुकी है आप लोग अमुद्दा जो है वह अगली एसेंबली में रखा जाएगा विसे कल के मुर्चे के लिए हो रहा है बस तैयारी हो गई जल रहा है यहां कैसे आना हुआ जी मुझे ज़रा एक जरूरी बात करनी थी आप आपके सामने नहीं हाँ मैं आ रहा हूँ अभी चलो है बहुत बड़ी बात है आपने मेरे भाई को बचाए अरे नहीं वह समाज सेवा करना तो फर्ज है मेरा पर इसका यह मतलब तो है नहीं कि मेरी बेहन का बीच रास्ते में हाथ पकड़ लेना उसे छेड़ना वह समाज स सिर्फ हरीष टिचकुले उसका भाई निये बलके सचिन टिचकुले भी उसका भाई है और जब भी कोई मवाली किसी की बहन को छेड़ता है तो भाई का भी कोई फर्स बनता है और वो फर्स यह मुझे मालू मैं तेरा धंदा क्या समझे ना गुंड़ा किर्टी मारा किर्टी पर यह सबतकंडे मुझ ममा आजमाना समझे तेरी लाश मी नजदी आएगी और ज्यादा अकड़ मत बूलना कि यहां के पीचे मेरा रोने वाला कोई नहीं है और यह तेरा पॉलिटिक्शन भ अब तरह कान के नीचे बचाया सब्सक्राइब बोलना मात कुछ माल वाल सही बना गंगी तरे जेब में निकाल पिच्वड़ से ठीक है स्मार्ट बन हस्ते हुए चश्मा ले ले हस्ते हुए चलेंगे बार दोस्त हैं लोग दोस्त हाइए आई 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 जो कुछ समझ अब तरह करना है करो मोचे गां उजे निपता करना अधर की नाम बदनाप करने के लिए प्रेदा हुआ था तो अधर और तो को क्यों चेज में से जाक के देखता है मैं तो सिर्फ यह देख रहा था की बो लड़की है की नहीं यह कुत्ते का पिला नाती औरतों को देखता ह है और मेरे को जूट बोलता है उल्टे सीधे भाने बलाता है हां भाव हम तो आपको बहुत पहले बताना चाहते थे यह मोरतों के लिए सरदर्द बन गया है हमेशा पूछता है चोली के पीछे क्या है चोली के पीछे तेरी दादी मा है आएंदा कभी किसी लड़की को बु ऑए मोटे में बटे अ लोड़ा सो ठीका है तरह environments है उथा यह 20 पैसां चाहिए अधिक वरिकरों के लिए वो राम बरुज्टर में हमनेकाता खोला था पैसे निडिया तो उसने बंद कर दिया बाद में शीव शक्ति-वज्जज्जनले में खाता-कोला तो उसने भी आज से देरा बंकर देया हम लोग को कितना देना है उसका तक्रिब ऑग रसब्सक्राइब तक्रीबं तीन हजर है तीन हजर देना है कि मेरे पास मेरी एक कमर की चेन है खुर junior किये अगले हफते तक काम चल जाएगा लगता है सोनी की चैन उसमें तो आराव से एक सवा में निकल जाएगा दो ना एक मिनट अंटी में रखाऊ यह आपके कमर की चैन है हाँ मेरे पैदा होते ही मेरे माबाप ने मुझे पैनाई थी अभी-अभी यह मा की अलमारी से चुरा के लाएगा इसमें तो मुश्किल से सिर्फ तीन दिन निकल पाएगा वो भी आधा पेड तीन दिन काम चलाएगा ठीक है सर जी पता है भाव आज स अबने कमिशनर में अबना होदा समाल लिया है तुझा नानाची टंग इस से पहले कि वो ओफिस के कमीने मेरे बारे में बुराईय करे मैं जा के कमिशनर से बिल लगा एगा और अपना चेक जा के ले लगा अगा अगा अगने वाला रस्त भूल के एई सुष्ण इसरा कहीं बैं । सुष्णि नाया क कमिशनर था मिलना के से वाला में दूराई होचेतर आपने कर दो संगे, कोछा भागा आनने के CO THAT कि या जोना है अए. एक कि पuszमजु आला ऑлем को रखावी तुछा पूचा, या जो व् sex काम,शनी भागा है, व्लाए तुछा, जो और भागा कॉनेक्टर सच्छिन टिचकुले मिस्टर टिचकुले शायद आपको मालम होगा कि हिंदुस्तान को आजादी मिले 62 साल हो चुगे आज भी इस देश में ज्यादा तर लोग गरीबी रेखा के नीचे जी रहे हैं पता है क्यों तुम्हारे जैसे लोगों की वजह से जो इस देश के विकास को नीचे लेकर जा रहे हैं इस देश की सडके और सारवजने कमारते हैं आपकी जेवे भरने के लिए नहीं है मिस्टर टिचकुले आपको बैठना है बैठ सकते हैं नहीं मैड़ मैं बैठ जाओंगा आप बोलते रहें एक भारी भरकम बैल गाड़ी उस पुलिया के उपर से गुजरी पुलिया और बैल गाड़ी दोनों नाले में इसलिए हमने तुम्हारा पेमेंट रोका और तुम कोट तक जा पहुचे तुम शायद कोट में जीत भी जाओं पर अपने दिल पर हात रख कर कहूं तुम जो कर पुलिया बनाने का खर्चा समझ लो एक लाख रुपय होता है इसमें से 25,000 रुपय मिंस्पाल्टी चलाने वाली पार्टी को देना पड़ता है दस से लेके 15,000 मुझे देना पड़ता है टेंडर अमांट पता करने के लिए अगर टेंडर अमांट मिल गया तो दूसरे 10,000 देने पड़ता है कॉंट्राक और्डर हाथ में लाने के लिए बाद में कंप्लिशन सर्टिविकेट के लिए 15,000 इंजीनर को देना पड़ता है बिल तैयार करने के लिए क्लर को 5,000 देने पड़ते हैं और चेक पाने के लिए मुझे उत्ता ही पैसा अकांटन को देना कर देश का विकास नहीं करना है मुझे इससे पहले कि तुम मुझे सिखाओ कि देश के नागरी का फर्ष क्या होता मैं तुमको बताता हूं बाहर जाके देखो पाहण पढ़ा हुआ है धूल जमी हुए उस पे अगर उसमें से आधी भी तुम इस जनम में क्लियर कर जाओगी तो पता चलेगा कि कित्तों की मौत हो चुकी है और कितने तो आत्मता ही कर चुके है अपने फाइदे के लिए तुम लोग ही रिश्वत को बढ़ावा देते हो तो फिर ऐसे लोगों को ही काम पे रखो ना है जो साफसुत्रे हो यह रिश्वत खोरों को निकालो मैडम एक बात बताता हूं खाली चोल डाकू इस देश में शांती से रह सकते हैं बस मैं तुमसे यहां बहस करने के लिए नहीं बैठी तुम जो कह रहे हो उससे कोई वास्ता नहीं है मेरा सरफ इतना कहना चाहूंगी के मिनसे पैलटी को पैसो की बड़ी तंगी है इसलिए तुम्हें अपना केस वापस लेना चाहिए तो ठीक है मेरा चेक निकालो निकालो वापस दो उसके लिए थोड़ा वक्त लगेगा यह बूखा लंगा गुजाला कैसे करेगा अगर यह केस वापस नहीं लिया तो यह दंकी किसी और को देना सबज़े ना मैडम एक बात अपने तीन टीचर को यह बोल के निकाल दिया था किस टाफ ज्यादा हो गया है और यही कहानी इस साल भी दोराई जा रही है और इस बार हमारी तीचर गीता पर निशाना लगा जा रहा है। दो साल पहले दोनेशन के नाम पर पैसा देकर इन्होंने नौकरी पाई। पैसे देने के लिए इन्होंने अपना घर तक गिर भी रख दिया। और अब स्टाफ ज्यादा हो गया बोलकर इनको निकाला जा रहा है। इस तरह की शोशन खोरी बिलकुल बंद हो जानी चाहिए। हम सबको एक साथ मिलके अंदोलन करना चाहिए। हमारा अंदोलन मतलब अहिंसा और शान्ती। हम सबको एक ही छट के नीचे होके इनको इंसाफ दिलाना चाहिए। प्रिंसिपल ने चेता उनीदी है। अगर हरताल करोगे तो सजा मिलेगी। इसलिए बोल रहा हूँ कि हम सब स्टूडन्ट को एक हो जाना चाहिए। फिर बोलो मैनेजमेंट को हम सबको निकाल के दिखाए। तुम सब मिलके बाकियों को समझाओ। मैं गेहना से बात करके आता हूँ, उसको कहता हूँ सारी लडकियों को समझाओ। खाली यही बात करना है, कुछ और नहीं। तुम्हारी आखे देखकर पता चलता है तुम पूरी राद सोय नहीं। क्या मतलब? पूरी राद भाषन लिखकर रट्टा मारोगे तो यही हाल होगा न। तो एक काम करो पूरी राद भाषन तुम लिखो रट्टा मारो और कल सुबह बोलके दिखाओ मुझे मुझे को शौक नहीं नेताविता बनने का। मुझे भी कोई शौक निये निता बनेगा लेकिन जब भी सच्चाई और इंसाफ की बात होगी मा आगे रहूंगा यार मैनेजमेंट पूरा हिल गया है जातर स्टुएंट तयार हो ग परिक्षा नहीं देने के लिए अरे ये तो बहुत अची बात है अब अल्एश्टि वाले मैनेजमेंट से पूछें के उनके पास कोई जवाब तो मैनेजमेंट वालों को हमारी मांगे पूरी करने पड़ेगी लेकिन एक प्रॉब्लम है यार क्या हुआ लड़कियों को एक ग्रूप परिक्षा देने की फिराक में है चया एला फिर तो गड़बर हो जाएगी यार अगर कोई भी स्टूडन परिक्षा देने जाएगा तो हुआ हिएसए लोग आने जाने के लिए मस origin प्रॉप प्रचयान किया पॉख्य। कि बढहि क्यों नहीं दुर्ण होगा अगर में भी परिक्षा नहीं दूगी तो नुकसान मेरा होगा मैं तुम्हारी तरह कोई राजा महरा से मेरे बाबाल कोई मुझे पढ़हनregular है अगर उन्होंने पुझा परिक्षा क्यों नहीं दी, तो क्या जवाब दोंगी, हर्ताल के लिए? नहीं, आदर्शों के लिए. कौनसे आदर्श, जो इस देश को चला रहे हैं, उनके कोई आदर्श नहीं है, तो हम स्टूदेंस यू आदर्शों के पीछे-पीछे भागे, मैं जा रही हो, क्लास में. अगर तुम क्लास के अंदर गई, तो ये सारी लड़के तुमारे पीछे दूम दबाती हो आएंगी. वो मेरा प्रॉब्लम नहीं है. मतलब तुम मेरी बात नहीं मानोगी? नहीं. मैंने कहा ना तुम अंदर नहीं जा सकती? मैं जाओंगी. मैंने कहा ना नहीं जा सकती तुम. मैं चाओंगी. सिर्फ मेरे अकेले के आदर्शवादी बनने से ये देश नहीं बदलने वाला. मैं सिर्फ अपना गुजारा कैसे करूँ, उस ही की चिंता करता हूँ. गुजारा करने के लिए और भी कई रास्ते हैं. तब यह तो अभी भी अच्छी खासी है, हल चला कर खेती कर सकते हूँ, कुली बन सकते हूँ, मच्छी बेचो, अभी तुम जो कर रहे हो उससे तो कई ज्याद अच्छे काम है ये शड़ा, बखास बंद करो, संभाल के बात करो, अपनी कुरसी का रोब तुम मुझे मत अजिमा अच्छी मुझे इस करूँ शाची मुझे, नमसle कौन बोला सचीन आपके बार में सोच लादा 200 साल जी होगे कतम से आप बोलिए आज केस का फेसला था ना कोट में आप नहीं आए पाव वो इसलिए आप से मिलें आलना था मैं क्या वह हार गया नहीं सचीन टिछकुले केस जीत गया नहीं पाल्टी वाले ने घुट्टे मुझे भी पहली बार है ना उनके वकिल ने कहा उसका रोड रोलर आपको देदो रोड रोड रोलर मेरा वड़े दिनों में खुशी का दिन है सुना रहे है जदकार इदरा अपने बात अभी खूद का रोड रोलर होने वाला है मैं अपने को किसी से भी मांगने का सरूत नहीं है अब इसके बाद पीचकुले का नाम इस देश पे पड़े कॉंट्रक्टे के साथ के साथ टीपोट टाटा टीपोट चाचा टीपोट टिस्कुले टाटा टिस्कुले टाटा मेरी सडके भी अभी स्टील की होंगी अरे उसको छोड़ो ना भावू ये तो जश्ट नमनाने का टाइम है अरे तो पुला तब कामाले को अर्शुरू